वीडियो शुरू करने से पहले आज हम आपको बताने वाले हैं UP POLICE की बेस्ट बुक के बारे में, जो है चक्षु प्रकाशन की। आप इस बुक को परचेस कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और मजबूत बना सकते हैं। आप इस बुक के साथ साथ चक्षु प्रकाशन का UP POLICE के लिए PRACTICE SET भी ले सकते हैं और अपनी तैयारी को और मजबूत बना सकते हैं। नमस्कार साथियों, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के प्राचीन इतिहास से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण होंगे। तो पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस नवपाषाणकालीन पुरा स्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं? धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं ऑप्शन सी कोल्डी हवा से। क्वेश्चन नंबर दो है, बुद्ध की प्रथम मूर्ति निर्मित हुई थी। बुद्ध की प्रथम मूर्ति निर्मित हुई थी ऑप्शन बी मथुरा कला शैली में। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणिक सभ्यता का साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुआ है? आपको बताना उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणिक सभ्यता का साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर है Saharanpur, option A. Question number चार है, बौद्धों के लिए उत्तर प्रदेश में स्थित सारनाथ क्यों महत्वपूर्ण है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, ज्ञान प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। क्वेश्चन पांच है, साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र था। साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र था option B Varanasi. Question number छह है, कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन कहाँ का शासक था? कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन शासक था ऑप्शन डी थानेश्वर का। नेक्स्ट है, आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक मक्खली गोसाल की जन्मभूमि थी। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी श्रावस्ती। नेक्स्ट है, मध्य पाषाणिक काल के किस स्थान से सींग के आभूषण के साक्ष्य मिले हैं? सींग के आभूषण के साक्ष्य मिले हैं लेखिया से। नेक्स्ट है, बांसखेड़ा अभिलेख निम्न से किस शासक से संबंधित है? आपको बताना बांसखेड़ा अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो संबंधित है हर्षवर्धन से, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, रुहेलखंड का संस्थापक कौन था? आपको बताना रुहेलखंड का संस्थापक कौन था?
तो इसका आंसर है Ali Mohammad Khan, option A. Next है, अयोध्या अभिलेख किसने प्रचलित करवाया था? अयोध्या अभिलेख किसने प्रचलित करवाया था? तो इसका आंसर है धनदेव ने, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, चेदी महाजनपद उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित था? चेदी महाजनपद उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित था? तो इसका आंसर है बांदा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ का जन्म किस जिले में हुआ था? तो इसका आंसर है वाराणसी, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में आलमगीरपुर स्थित है? आलमगीरपुर स्थित है मेरठ में, ऑप्शन सी। क्वेश्चन पंद्रह है, बुद्ध की प्रतिमा का पहली बार विकास हुआ था। बुद्ध की प्रतिमा का पहली बार विकास हुआ था मथुरा कला में, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया और अपनी कार्यविधि की नींव रखी। तो इसका आंसर है सारनाथ, ऑप्शन सी। क्वेश्चन सत्रह है, ऋषि पत्तन या मृगदेव का आधुनिक नाम क्या है? ऋषि पत्तन या मृगदेव का आधुनिक नाम है सारनाथ, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, स्कंदगुप्त ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भीतरी अभिलेख लिखवाया था? तो भीतरी अभिलेख लिखवाया था गाजीपुर में, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, अशोक स्तंभ पर हरिसेन द्वारा रचित समुद्रगुप्त का प्रस्तुति लेख प्राप्त हुआ है। तो इसका आंसर है प्रयागराज में, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश में बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया और अपनी कार्यविधि की नींव रखी। तो दिया था सारनाथ में, ऑप्शन सी। क्वेश्चन इक्कीस है, निम्न से किन स्थानों की तीर्थ यात्रा अशोक ने नहीं की थी? इनमें से बताना किस तीर्थ यात्रा अशोक ने नहीं की थी। तो नहीं की थी अयोध्या हरिद्वार की। क्वेश्चन बाईस है, अयोध्या का प्राचीन नाम था। अयोध्या का प्राचीन नाम था Ayadsa, option B. Next है, मथुरा किस महाजनपद की राजधानी थी? आपको बताना मथुरा किस महाजनपद की राजधानी थी? तो इसका आंसर है सूरसेन महाजनपद की, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, श्रावस्ती किस महाजनपद महाजनपद की राजधानी थी? तो श्रावस्ती थी कोसल महाजनपद की, ऑप्शन बी। क्वेश्चन पच्चीस है, वत्स महाजनपद की राजधानी थी। वत्स महाजनपद की राजधानी थी Option A Kaushambi. Next, Kushan वंश के शासकों की दूसरी राजधानी कहाँ थी? कुषाण वंश के शासकों की दूसरी राजधानी थी मथुरा, ऑप्शन सी। क्वेश्चन सत्ताईस है, हर्षवर्धन के समय कन्नौज कहलाता था। हर्षवर्धन के समय कन्नौज कहलाता था ऑप्शन ए नगर महोदय नगर महोदय श्री। नेक्स्ट है, महमूद गजनवी ने कन्नौज पर कब आक्रमण किया था? महमूद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण किया था एक हज़ार अठारह उन्नीस ईस्वी में, ऑप्शन सी। उनतीस है, कौशाम्बी को किसने विशेष क्षति पहुंचाई थी? कौशाम्बी को विशेष क्षति पहुंचाई थी हूण नेता तोरमान ने, ऑप्शन डी। क्वेश्चन उनतीस है, इनमें से कौन सा एक कथन सही नहीं है? इनमें से आपको बताना कौन सा एक कथन सही नहीं है। ऑप्शन ए उत्तर वैदिक काल, उत्तर वैदिक कालीन सभ्यता का प्रमुख केंद्र उत्तर प्रदेश क्षेत्र का था। ऑप्शन बी है कुषाण कुषाण काल में मथुरा जैन धर्म का एक समृद्ध केंद्र था। ऑप्शन सी है राज्य में मथुरा की खुदाई से कुषाणकालीन साक्ष्य मिला है। और ऑप्शन डी है सारनाथ के धर्मराज के स्तूप का निर्माण पुष्यमित्र शुंग द्वारा करवाया गया था। तो गलत ऑप्शन है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर तीस है, अशोक का चौदहवां बृहद शिलालेख प्राप्त हुआ है। अशोक का चौदहवां बृहद शिलालेख प्राप्त हुआ है कलसी में, ऑप्शन बी। क्वेश्चन इकतीस है, काशी का सर्वप्रथम उल्लेख प्राप्त होता है। काशी का सर्वप्रथम उल्लेख प्राप्त होता है अर्थवेद में। क्वेश्चन बत्तीस है, भिक्षुणी उत्पल वर्णा दीक्षा पाने वाली प्रथम स्त्री थी, वह निम्न स्थल से संबंध रही थी। तो उनका संबंध था श्रावस्ती से, ऑप्शन सी।
क्वेश्चन नंबर तैतीस है, सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी। सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी मथुरा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के उपरांत अपना प्रथम उपदेश दिया था, तो दिया था सारनाथ में, ऑप्शन ए। क्वेश्चन पैंतीस है, कौशल महाजनपद की राजधानी थी। कौशल महाजनपद की राजधानी थी श्रावस्ती, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, मध्य पाषाण युग के सर्वाधिक साक्ष्य मिले हैं। मध्य पाषाण युग के सर्वाधिक साक्ष्य मिले हैं सराय नाहर राय से, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में उत्तर प्रदेश का क्षेत्र गंगा के मैदान में स्थित था, वह किस नाम से चर्चित था? तो चर्चित था मध्य देश के नाम से, ऑप्शन ए।